आगरा में न जाने कितनी ऐसी जगह हैं जिनके सामने से हर रोज़ हम न जाने कितनी बार बस यूं ही गुजर जाते हैं, लेकिन हमें एहसास तक नहीं होता कि वह जगह या वो इमारत अपना कितना ऐतिहासिक महत्व रखती है। ऐसी ही एक जगह के बारे में आज मैं आपसे बात करने जा रहा हूँ। वो ऐतिहासिक इमारत है chhanoomal ki haweli। अब chhanoomal ki haweli का नाम सुनकर निश्चित रूप से आप ये ज़रूर सोच रहे होंगे कि आखिर chhanoomal ki haweli का ऐसा कौन सा इतिहास है जिसके बारे में मैं कसीदे पढ़ रहा हूँ। लेकिन जब मैं आपको इसके बारे में बताऊंगा तो निश्चित रूप से आपके आश्चर्य का ठिकाना नहीं रहेगा और खुद ब खुद इसके सम्मान में आपका सिर झुक जाएगा। जी हाँ, इस जगह का संबंध भारत माँ के उस महान सपूत से है जिसे हम shahid e azam bhagat singh कहते हैं। ये वो जगह है आगरा में जहां कभी shahid e azam bhagat singh एक किराएदार बनकर रहे थे। 17 दिसंबर सन 1928 को लाहौर रेलवे स्टेशन के पास सरदार भगत सिंह ने महान क्रांतिकारी राजगुरु और चंद्रशेखर आज़ाद के साथ मिलकर उस क्रूर अंग्रेज अधिकारी सांडर्स की हत्या की, जिसने शेरे पंजाब लाला लाजपत राय के नेतृत्व में साइमन कमीशन का विरोध कर रहे प्रदर्शनकारियों पर लाठीचार्ज करवाया था और इस लाठीचार्ज में बुरी तरह घायल हुए लाला जी की बाद में मृत्यु हो गई थी। क्रूर सांडर्स की हत्या कर उन्होंने लाला जी की शहादत का बदला लिया था। सांडर्स की हत्या की खबर अंतर्राष्ट्रीय स्तर तक गूंजने लगी। इन क्रांतिकारियों को पकड़ने के लिए अंग्रेजों ने एड़ी चोटी का जोर लगा दिया। इसलिए अब इन क्रांतिकारियों को अपनी आज़ादी की लड़ाई मजबूत करने के लिए कुछ समय के लिए भूमिगत होना पड़ा। तब अंग्रेज सरकार से बचने और आज़ादी की लड़ाई को आगे बढ़ाने के लिए सरदार भगत सिंह आगरा आ गए। आगरा में वे राजामंडी के समीप नूरी दरवाजे की इस दो मंजिला हवेली में एक कमरा लेकर एक छात्र के रूप में रहने लगे और इसी ऐतिहासिक हवेली से आज़ादी की लड़ाई को आगे बढ़ाने लगे।
आपको जानकर हैरानी होगी कि आप सामने हवेली देख रहे हैं, ये लाला छन्नूमल की थी। इसमें कई किराएदार थे। छन्नूमल से भगत सिंह जी ने किराए पर ली थी और सांडस की हत्या करने के बाद जब वो भेष बदल के यहाँ पर आए छुपने के लिए, तो उन्होंने इसको किराए पे लिया। और किराए पे लेने के बाद यहाँ पर उनको किराए पे लेने का भी कारण ये था कि यहाँ मेडिकल कॉलेज भी था, आगरा कॉलेज भी था, सेंट जॉन्स कॉलेज भी थे, क्योंकि यहाँ छात्रावास भी थे। <clears throat> तो उन्होंने अपना यहाँ पर जो जितने भी समय रहे वो छात्र जीवन बन करके उन्होंने यहाँ पे बिताया। ये शहर की घनी आबादी में भी आई आया जाता था और इसको मिठाईपुर के रूप में भी जाना जाता था। यहाँ पे खाने पीने के संसाधन भी थे, पास में जंगल भी थे, तो उनको ये जगह उपयुक्त लगी। देश की आज़ादी दिलाने वाले हमारे क्रांतिकारियों ने इस उनकी ये कर्म स्थली रही है। देश की आज़ादी में इस नूरी दरवाजे की कर्म स्थली का भी बहुत बड़ा योगदान है।
ऐसा माना जाता है कि 8 अप्रैल सन उन्नीस सौ उनतीस को सरदार भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ने दिल्ली के सेंट्रल असेंबली में जिस बम से धमाका किया था, उस बम को बनाने का काम आगरा की इसी ऐतिहासिक हवेली में किया गया था।
जो दिल्ली असेंबली में बम फोड़ा वो भी उन्होंने यहीं बनाना सीखा। और जब वो बना लेते थे तो यहाँ के जंगलों में, क्योंकि जंगल भी यहाँ पास में ही थे, तो उन जंगलों में उनको रिसर्च के लिए जाते थे। जब वो सक्सेस हो गए तो वो बम यहीं से बना के ले गए। उनके पकड़े जाने के बाद में कुछ लोगों को यहाँ बुलाया भी किया गवाही के लिए, तो कुछ यहाँ से कुछ लोग गवाही के लिए गए। ये देश में की आज़ादी दिलाने वाली कर्म स्थली जो शहीदों की है, उनको कम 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 से कम सजो के रखा जाए।
देश की आज़ादी में एक स्वर्णिम इतिहास का अध्याय जोड़ने वाली यह ऐतिहासिक हवेली आज जर्जर हो चुकी है। बाहर से आप इसकी स्थिति देख सकते हैं। आखिर अंदर से यह हवेली, इसके वो ऐतिहासिक कमरे किस स्थिति में हैं, उन्हें भी चलकर देखते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं कि इस इमारत में पीछे बंदरों ने अपना पूरा कब्जा जमा रखा है। अब मेरे साथ आदरणीय राजेश अग्रवाल जी हैं, जो एक प्रतिष्ठित व्यवसायी हैं और इस बिल्डिंग के ठीक सामने उनका प्रतिष्ठान है। इनके साथ ही चल के इस ऐतिहासिक इमारत को अंदर से मैं भी देखूंगा और राजेश अग्रवाल जी के माध्यम से आप सभी भी इस ऐतिहासिक इमारत को अंदर से अभी देखेंगे। तो अग्रवाल साहब चलें अंदर, देखें उसमें।
जी जी आइए देखो, फिर हम सीधे चलेंगे ना, रुकेंगे नहीं ना, सिटी से चलेंगे ऐसी करके।
जी।
जाओ अंदर जाओ, ऊपर जाओ,
आज वीरान पड़ी हुई इस हवेली पर बंदरों ने अपने पूरी तरह से कब्जा जमा रखा है, इसलिए राजेश अग्रवाल जी ने इन दो व्यक्तियों को उन बंदरों को भगाने के लिए भेजा है।
अब आओ, देख के आना। अच्छा
अब हम इस सकरे से दरवाजे से होकर इस हवेली में प्रवेश कर रहे हैं।
इस हवेली में अंदर जाने का यह रास्ता एकदम सकरा, अंधेरे से भरा हुआ और सीढ़ियाँ इसकी बहुत ऊंची हैं। अब हम इस हवेली की पहली मंजिल पर पहुंच चुके हैं।
जैसा कि आपको मैंने बताया था कि इसके जाने के तीन रास्ते हैं। एक पीछे का मार्ग हुआ करता था, एक साइड से होता था। जो ये बिल्डिंग, बिल्डिंग खंडर में तब्दील हो गई है, इसमें देखा जा सकता था। एक ये पीछे का रास्ता है और एक मैंने आपको दिखाया कि एक ये वाले जिस रास्ते से हम चढ़ के आए हैं, एक इसके साइड में एक रास्ता और है। तो आपको बता दूं कि ये, ये जगह भी उन्होंने इसलिए चुनी क्योंकि यहाँ से निकलने के तीन रास्ते थे कि अगर कोई अंग्रेजी हुकूमत किसी तरीके से उनको पता चल जाए तो उनको निकलने के लिए कई तरीके से मार्ग में से होते हुए निकल जाए वो।
उल्लेख मिलता है कि उन्होंने आगरा की हींग की मंडी और नाई की मंडी में भी किराए पर कमरा ले रखा था, ताकि इस जगह का अंग्रेज़ों को यदि पता भी चल जाए तो ऐसी स्थिति में कुछ समय वह वहाँ रुक सके। अब हम इस हवेली के उन खास कमरों को देखने जा रहे हैं जिन्हें कभी भारत माँ के महान सपूत सरदार भगत सिंह जी ने किराए पर लिया था। ये उन कमरों तक जाने का अंदर का रास्ता है और ये हैं वो ऐतिहासिक कमरे जहां कभी सरदार भगत सिंह देश की आज़ादी की लड़ाई लड़ने के लिए एक किराएदार बनकर रहे थे। कितनी पवित्र है यहाँ की मिट्टी, कितने पवित्र हैं यहाँ के कण-कण। जैसा कि हम देख सकते हैं कि आज इन कमरों की स्थिति बहुत ही खराब स्थिति है, बहुत ही दयनीय स्थिति में है ये कमरे, जहां कभी सरदार भगत सिंह जी और अन्य क्रांतिकारी रुके थे।
जैसा कि आप देख सकते हैं कि इस कमरे के बाहर भी ये छज्जा है जिससे कि पूरे बाजार पर नज़र रखी जा सकती थी, यहाँ से देखा जा सकता था। मोबाइल में देख लो,
यह बहुत ही ऐतिहासिक हवेली है और इसे संजो के रखना अत्यंत ही आवश्यक है। यही वो ऐतिहासिक कमरे हैं जहां कभी सरदार भगत सिंह और देश के वीर क्रांतिकारी ठहरे थे। देश को आज़ाद कराने के लिए इन्हीं कमरों में उन्होंने रणनीति बनाई थी।
अपने कमरों से
आगरा के इस नूरी दरवाजे स्थान पर सरदार भगत सिंह और अन्य क्रांतिकारियों की स्मृति में एक मंदिर का निर्माण भी किया गया है।
इस नूरी दरवाज़ा को हमने भगत सिंह द्वार का नाम दे दिया है। हम चाहते हैं कि सरकार से कि इसके दोनों ओर द्वार बनाए जाएं, उनके इस मंदिर को और भव्य बनाया जाए।
तो ये है वो आगरा की ऐतिहासिक हवेली जिसने देश की आज़ादी में अपना एक स्वर्णिम अध्याय जोड़ा है। जय हिंद, जय भारत।